अब खबरे विस्तार से हजारी बाग इस सिर्थ बर्का गाउं मामले पर प्रदेश अध्यक्ष लक्षमन गिल्वा ने कहा कि जाच में जो दोशी पाई जाएंगे उन पर सक्त कारवाई होगी एक कमिटी गठन कर दिया है जाच करने के जाच अभी चल रहा है मुझे लगता है कि जाच हो जाने के बाद दूद का दूद और पाने का पाली साफ हो जाए इसमें जो भी दोशी पाए जाएंगे उसको सजा मिले के दंडित की जाएंगे पुलिस कर्मियों पर भी होके जिन लोगों ने गोली चाहिए मैं आपको इस वक्त यह कहना चाहता हूं कि उस छेत्र में जो पुर्व मंत्री विधायक रहे हैं स्री जोगेंदर सा हो हूं उनके पीते हुए दिनों के कारे और बरतवान भी है सिर्फ और सिर्फ उस छेत्र में उसका आर्थिक दोहन एक प्रकाव से इस तरह का कारिमा चलते हैं जहां तक NTPC उस छेत्र में प्लांट लगाने की बात है जिससे सारी चीजी उत्पन हुई है रहेतों के साथ में सरकार का कई रौंड बारता भी हुई है कस्तुर्बा गांधी बालिका कर्मी संग के सिक्षकों ने विभिन मांगो को लेकर 13 अक्तुबर से आंदोलन की खोशना की है मेरा सुमन रानी है और हम लोग के मांग है कि स्थाई करन करना है और आपका सेलरी बढ़ाना है पैमेंट और उसके बाद हम लोग को सब को नियामिती करन किया जाए किस चीज़ के टीचर सभी को, हम लोग को जो काम बेतन में मिल रहा है, हम लोग आज कस्तुरवा का इतना, मतलग क्या बोले, नेशनल लेवल तक हमारे बच्चे जा रहे हैं, हम लोग इतना मेहनत कर रहे हैं, कड़ी मेहनत से बच्चों को सारा पिभरेंस, आज इस डिस्टीक में पूरा रिजल्ट हमारे कस्तुर्वा के बच्चे ही आ रहे हैं, खेल से लेकर, सारे चीजमें हमारे एक्टीव है बच्चे, ऐसा ने, खेल से समंदीत बोलिएं, आपका पढ़ाय से समंदीत, बोलिएं, डान्स का, सारा चीज में हन्रेड पसें तो क्या मांगे हैं मांगे हमारा नियमनती करन है तो यह हमारी महनत कही नतीजा है एडमिशन के समय पे हम लोग घर घर जाकि बच्ची पकड़ के लाते हैं चार निनों से लापता दाइगुट्टो निवासी महिला का शव शुकरवार को बोराम थाना अंतरगत तालाब से बरामद हुआ है महिला के परिजनों ने हत्या की आशंका व्यक्त की है दाइगुट्टो की रहने वाली पार्वती देवी नमक लगभग 30 वर्षिय महिला गत्मंगलवार से लापता थी घरवाले उसे ढूनने में जुटे थे शुकरवार को बोराम थाना अंतरगत एक तालाब से महिला का शव परामद हुआ जिसकी पहचान पार्वती देवी के रूप में की गए मृत्का के पहिजन चिट फंड खिलाने वाले व्यक्ति पर शक जाहिर कर रहे है पुलिस ने फिलहाल शव को पंचनामा कर पोस्ट मार्टम के लिए भीज दिया है मार खान गोपता है अहां कराने वला है यह तो इस रता है जार मत्पा कैसे उससे मतलब दुस्मानी की प्रेक है उस्मानी हुआ है हुआ सर चित्फन की चलते हुआ चित्फन नहीं भारने के लिए बोला सर बलो कि ठीक है नहीं भारेगा तो तुमको हम उठाएंगे बलता है कि यह लोगों के पैर में बिच्छा पैना हाथ में सांकाष चुड़ी भी है समहनाले पिक्षाग्रे में यूजना समिती की बैठक का आयोजन हुआ बैठक में विकास कारों की समिक्षा की गई साथ ही यूजनाओं का खाखा तयार किया गया समहनाले पिक्षाग्रे में शुकरवार को यूजना समिती की बैठक में जीले में चल रहे विकासकारियों की समिक्षा की गई। बैठक में सांसद विद्धुत्वरन महतो, मंत्री सर्यूराय, सभी विभागों के अधिकारी, JNAC, MNAC और जुकसलाई नगर पालिका के विशेश अधिकारियों के अलावा, टाटल स्टील और जुसको के प्रतिनिधी शामिल हुए। बैठक में विकासकारियों की प्रगति पर भी चर्चा की गई। साथ ही तैसीमा में विकासकारे समाप्त करने पर भी बल दिया गया। बैठक में विकासकारियों की प्रतिनिधी शुक्रवार को केक काटकर धूमधाम से मनाया गया। चांडिल दल्मा वन निप्रानी आश्रनी के पालतू हाथी रजनी का साथवा जन्म दिवस धूमधाम से मनाया गया। बीस पाउंड का केक इस दोरान रजनी और चमपा ने समयक्त रूप से काटा। दल्मा वन पदाधिकारी आरपी सिंग, वन पाल, वन रक्षित एवं वन कर्मे इस मौके पर मौजूद थे। रजनी और चमपा को वन विभाग द्वारा बच्पन से ही पाला गया है। और दोनों ही यहां आने वाले परेटकों के आकर्शन का केंदर है। मेरा नम रोहित मुदी है। तो मैं आया हूँ आज बन स्तुप का तो हम आया है जानकारी पराप्त करने के लिए क्योंकि बन क्यों अविश्ताक है। और जो रजनी है उनका बड़े है तो हम लोग सामिल हूए। हमको अच्छा लगा कि हम पहली बार रहे हैं तो हम लोग का अच्छा लगा कि उनका बड़े हुआ तो हम लोग आये सामिल हूए। सबी आयकर विभागों में 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक जोई ओफ गिविंग कायरक्रम का आयोजन हो रहा है। इसका उदेश है लोगों को दान के पती प्रेरित करना। 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक केंद्रिय प्रत्यक्ष करबोट के निर्देश के अनुसार जोई ओफ गिविंग सप्ता मनाया जा रहा है। इसे मनानी के पीछे उदेश है आयकर विभाग के परिवारों को दान देने के प्रती प्रेरित करना। शुक्रवार को प्रधान आयकर आयोकति श्याम कुमार ने अपनी शहर प्रवास के दोरान मीडिया से बातचित की। और उनका कॉप्रेशन भी ले रहे हैं। कुछ और्गनाईजेशन जिनित किये गए हैं। कुछ आइटम जिनित किये गए हैं जो उनको जरूत हैं। जैसे राइस से लेके कपड़ा, ओईल, हर तरह की वस्तु जो इसके अंदर दैने से उनको इसकी जरूत है। कॉर्परेट सोसल रेस्पॉसिबलेटी CSR जो कंपनी का हुज़ा है। तो हम लोग रिक्वेस्ट किये हैं कि कुछ कॉर्परेट हाउसेज या बड़ी कंपनीयों के जो उनका CSR का बजट होता है। वो भी कुछ नीडी जरूरी व्यक्तियों या संस्ताओं या स्कुल या ऐसी जगह पे डारेक्ट वो पहुँचाया जाए। और यह जो CSR वाला है अब कुछ करेंगे कि यह आठ तारीक तक न रहें। पर्परेट सोशल रेस्पोंसिबिलिटी में जो प्रता कंपनीयों को खर्च करना पड़ता है। वो उनका स्कुल करेंगे कि डारेक्ट खर्च हो। स्विदाओं की कुछ कमी होती है। कुछ ऐसे प्राइमरी ऑस्पिटल भी हो सकते हैं, चाहां पे कुछ चीजों की कमी हो सकती है। CSR को हम प्राइ कर रहे हैं, कॉंट्रेक्ट करके उनको इसके अंदर वाजिदारी बनाने के भी है। स्वच्छ भारत मिशन के तहट जीले में स्वच्छता विभाग के सचीव अमरेंज सिंग ने समिक्षा बैठक की और अभ्यान को जोर्शोर से चलाने पर बल दिया। समिक्षा बैठक मागिलाल रूंटा प्लस्टो विद्याले में हुई, जिसमें पस्टे में सिंभुम की हुपायुक्त सांत्रों कुमार अग्धरी और विकास आयुक्त चंद्रों मोहन प्रशाद करस्या, पेज 11 सच्छता विभाग के कारिपालक अभियंता सुनील कुमार सच्छियों ने जानकारी लिके जिले में स्वचता अभियान की क्या स्थीति है, कितने प्रकण ODF यानी खुले में सौच से मुक्त हो गए है, उन्होंने स्वचता अभियान के प्रती सब को गंभीर रहने की अपील की, कहा कि इसे सफल बनाने के लिए सब की सभागिता सच्छिता और सौचाले से सम्मंदित साइन बोर्ड लगाने की बात भी कही गए भाशपायों ने सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल खगा करने वाले दिल्ली के सीम, अरवेंद केजरिवाल और संजन इरूपम का पुतला फोका भाशपा कारिकरता पुस्ट ओफिस शौक पर जमा हुए जहां पुतला धहन किया गया भाशपा ने सेना का मनूबल गिराने और देश विरोधी बयान देने वालों पर सब्त कार्यवाही की मांग की आज भारती जंता पाटी चावासा नगर की होर से शंजन इरूपम अरिविंद केजरिवाल की कह पुतला धहन किया गया ये भारत के नेता बनते हैं और भारत विरोधी नारे लगाते हैं भारत विरोधी नारे लगाते हैं पाकिस्तान की सिनाओं का सपोर्ट करते हैं भारत की सिनाओं का मनोबल को गिराने का कोशिश करते हैं ऐसे दोनों नेताओं को हम आगरा करते कि फासी दिया जाए भारत की ज जाए और बीच चोक में जिंबा जला दिया जाए जैसे यहाँ पर हम लोग उनका पुतला दाने के जाए